नमस्कार दोस्तों, Harshit Dwivedi Education द्वारा बनाया और एक वीडियो में आपका स्वागत है। मेरा नाम है विनीत सागर। आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे दोस्तों Naxalism, Left Wing Extremism, ये सब के बारे में। देखिए, इस वीडियो में सबसे पहले आपको मैं एक इंट्रोडक्शन दूंगा Naxalism के बारे में। इसके बाद Left Wing Extremism का कंसेप्ट क्या होता है। Basically Naxalism, Left Wing Extremism, Maoism, ये सब इंटरचेंजेबल वर्ड्स है, ज़्यादा डिफरेंस नहीं है। वो सबका बेसिक कंसेप्ट क्या है मैं आपको बताऊंगा। आप लोग अक्सर न्यूज़ में पढ़ते होंगे Left Wing एक्सट्रीमिस्ट को अरेस्ट किया, माओइस्ट को एनकाउंटर किया, इस तरह की न्यूज़। अब से आपको वो सब न्यूज़ का बेसिक कंसेप्ट समझ में आ जाएगा। ठीक है, मैं आपको समझाने की कोशिश करूंगा। देखिए, गवर्नमेंट का क्या स्ट्रैटेजी रहा है Left Wing एक्सट्रीमिस्ट को रोकने के लिए, Naxalism का ओरिजिन क्या है, नक्सलाइट मूवमेंट का कॉसेस क्या क्या है, and laws made to tackle Naxalism. Government की तरफ से Naxalism को टैकल करने के लिए क्या क्या लॉज बनाया है, and what reforms are needed. देखिए, ये जो नक्सलाइट मूवमेंट्स हैं, Left Wing Extremism है, ये सब अच्छी चीज़ तो नहीं है क्योंकि ये सब वायलेंट प्रोटेस्ट है। इनकी मकसद अच्छा हो सकता है, बुरा हो सकता है, पर ये जो तरीका यूज़ करते हैं वो तो ठीक नहीं है। लोगों की जान चले जाती है, ठीक है, पब्लिक प्रॉपर्टीज़ को डिस्ट्रॉय किया जाता है। तो ये सब रोकने के लिए क्या क्या रिफॉर्म्स नीडेड है वो भी हम डिस्कस करेंगे। तो आगे जाने से पहले लेक्चर पर लाइक का बटन जरूर दबाइएगा। चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया हो तो सब्सक्राइब भी कीजिएगा। हमें सपोर्ट करने के लिए आप चैनल के मेंबर बन सकते हो ज्वाइन बटन दबा के। शुरुआत करते हैं दोस्तों इंट्रोडक्शन से। Naxalism is an extremist ideology which doesn't believe in the ideology of democracy and democratic process. देखिए, इधर बताया है Naxalism is an extremist ideology. अब ये एक्सट्रीमिस्ट आइडियोलॉजी मतलब क्या होता है? देखिए, हमारा इंडिपेंडेंस मूवमेंट के टाइम पे भी एक्सट्रीमिस्ट ग्रुप्स थे। वो लोग कैसे अपने प्रोटेस्ट करते थे, वायलेंट रूप में करते थे। वो लोग उस आइडियोलॉजी के ऊपर विश्वास रखता था, अगर हमारे राइट्स हमें पाना है तो हमें अटैक करना पड़ेगा, ऑपोजिट ग्रुप के ऊपर एक डर पैदा करना पड़ेगा। ये इनका आइडियोलॉजी था। तो ये सेम आइडियोलॉजी फॉलो करते हैं नक्सलाइट्स भी। नक्सलाइट्स का भी आइडियोलॉजी ये है, अगर उन्हें जो चाहिए वो अगर पाना है तो ऑपोजिट ग्रुप के ऊपर, चाहे वो हमारी अथॉरिटी हो, गवर्नमेंट ही क्यों ना हो, उनको ऊपर एक डर पैदा करना पड़ेगा, तब जाके हमारा राइट्स पाएगा। तो इसी आइडियोलॉजी के ऊपर वो विश्वास रखता है, पर इनका जो तरीका है वो पाने का वो थोड़ा वायलेंट है। वायलेंट मतलब लोगों की जान भी चली जाती है, ठीक है, इतना वायलेंट है। ये हम कभी डेमोक्रेसी एंड डेमोक्रेटिक प्रोसेस के ऊपर विश्वास ही नहीं रखता है। देखिए, डेमोक्रेसी एक ऐसा प्रिंसिपल है, इस दुनिया में कई सारे सक्सेसफुल नेशंस है जो डेमोक्रेसी को फॉलो करते हैं, पर ये लोग ये डेमोक्रेटिक प्रोसेस के ऊपर बिल्कुल विश्वास नहीं रखते क्योंकि इनका एक्सपीरियंस ऐसा रहा है। उनको कभी भी ये जो डेमोक्रेटिक प्रोसेस है जितना इनको राइट्स मिलना था वो मिल नहीं पाया है।
देखिए, widespread practice of social discrimination, untouchability, domestic violence and atrocities against the weakest section is an index of the failure of the promises made to the oppressed people of this country. अब देखिए दोस्तों, एक देश के लिए सबसे ज़्यादा प्रायोरिटी कौन से सेक्शन को देना चाहिए? ऑप्रेस्ड पीपल को देना चाहिए। हमारी हिस्ट्री देखा जाएगा तो हमारे इंडियन सेक्शन में काफ़ी सारे ऑप्रेस सेक्शंस थे, ठीक है। तो अभी भी आप देखा जाएगा तो widespread practice of social discrimination तो है ही। हम एक इंडिपेंडेंट कंट्री है पिछले 75 ईयर्स से, अनटचेबिलिटी अभी भी फॉलो हो रहा है, डोमेस्टिक वायलेंस है, एट्रोसिटीज अगेंस्ट वीकर सेक्शन है, दलित आदिवासी के अगेंस्ट कई सारे एट्रोसिटीज रिपोर्ट हुआ है। तो ये सब एक डेमोक्रेटिक, डेमोक्रेटिक प्रिंसिपल का फेलियर दिखाता है। In this situation, it should not cause surprise that a large section of the people are angry and feel alienated from the polity. अब देखिए, इस सिचुएशन में कोई सरप्राइज नहीं होना चाहिए हमें कि एक लार्ज सेक्शन, मैं उस सेक्शन की बात कर रहा हूं जो ऑप्रेस्ड है, उन लोगों के ऊपर गुस्सा है, एक फ्रस्ट्रेशन है, गवर्नेंस के ऊपर उनका पूरा विश्वास उड़ गया। आप ये लोग कैसे प्रोटेस्ट करेंगे? इनकी ये प्रोटेस्ट करने की तरीका है ना, ये है Naxalism जो मैं बोला, इसको आप Left Wing Extremism भी बोल सकते हो, क्योंकि इनकी जो आइडियोलॉजी है वो लेफ्टिस्ट, लेफ्टिस्ट आइडियोलॉजी है, जो चाइना वगैरह में, कम्युनिस्ट चाइना वगैरह में फॉलो होता था, ठीक है। In this context it has become necessary to identify the variety of causes of discontent and to seek ways by which state could answer them in a human. तो स्टेट का रिस्पॉन्सिबिलिटी बनता है ये जो वीकर सेक्शन का डिसकंटेंट का, इनके गुस्सा का कारण क्या है, एंड इसको एक डेमोक्रेटिक वे में सोल्व करना चाहिए। पर होता कुछ अलग है, ये लोग खुश नहीं है इसलिए लोग प्रोटेस्ट कर रहे हैं, पुलिस स्टेशन वगैरह अटैक कर रहे हैं, गवर्नमेंट ऑफिसेस को अटैक कर रहे हैं, क्योंकि इनको जो मिलना है, जो एक्चुअल गवर्नमेंट प्रोसेस के थ्रू इनके राइट्स उनको, राइट्स उनको मिलना है, इनकी जो फूड, फूड मिलना है, हेल्थ फैसिलिटीज मिलना है, वो सब मिल नहीं पाता है, इसलिए ये लोग प्रोटेस्ट करते हैं, right. If the emphasis of this exploration is on the Naxalite phenomenon, it is not because other modes and forms of agitations are less important. देखिए दोस्तों, मैं ये नहीं बोल रहा हूँ कि नक्सलाइट्स जो कर रहे हैं, जो वायलेंट मोड ऑफ प्रोटेस्ट है या एक्सट्रीमिस्ट आइडियोलॉजी है, that is the only way of protest. ये कोई ओनली वे नहीं है प्रोटेस्ट करने का, पर the method of struggle chosen by the Naxalites has brought the problem to head. ये जो मेथड वो यूज करता है, देखिए दूसरा तरीका भी है, पर वो लोग वो सबके ऊपर विश्वास नहीं करते, इसलिए ये लोगों के अगेंस्ट गवर्नमेंट को एक्शन लेना पड़ता है, क्योंकि इनका जो एक्शन है, वायलेंट प्रोटेस्ट है, चाहे वो कुछ भी मकसद के लिए हो, उसे लोगों की जान चली जाती है, पब्लिक प्रॉपर्टीज डिस्ट्रॉय होता है, हमारी पूरी सिस्टम का एक पीस चला जाता है, ठीक है। ये नक्सलाइट्स के लिए प्रॉब्लम क्रिएट करता है, साथ साथ गवर्नमेंट के लिए भी इनको रोकना होगा। अब आगे मैं आपको समझाऊंगा Naxalism के बारे में, इनके कॉजेज एंड कंसर्न्स के बारे में, तब आपको अच्छी तरह समझ में आएगा।
अब दोस्तों आप लोग सोच रहे होंगे ये Left Wing Extremism है क्या। इससे पहले आपको मैं समझाता हूं ये लेफ्ट विंग कंसेप्ट क्या है। आप लोग सुने होंगे लेफ्ट राइट सेंटर करके। इसमें जो लेफ्टिस्ट है ना, ये लोग इक्वालिटी के ऊपर विश्वास रखते हैं, सोशलिज्म के ऊपर विश्वास रखते हैं, एगैलिटेरियनिज्म के ऊपर विश्वास रखते हैं। एगैलिटेरियनिज्म मतलब इक्वालिटी ही है। ये सब प्रिंसिपल्स में, प्रिंसिपल्स के ऊपर ये लोग विश्वास रखते हैं। देखो आपको मैं एक सिंपल एग्जाम्पल से समझाता हूँ। मान लो एक खेत है, एक खेत एक लैंडलॉर्ड का है। अब इस खेत में खेती चल रहा है, काफी सारे पेसेंट्स काम कर रहे हैं, ठीक है। शुरू से अंत तक इन्होंने पूरी मेहनत किया, इसके बाद फसल उखा के लैंडलॉर्ड को दिया। अब लैंडलॉर्ड को मिला क्या? प्रॉफिट, काफी सारे प्रॉफिट मिला। अब इनको क्या मिलेगा? इनको वेजेस मिलेगा। अब ये राइट है क्या दोस्तों? एक्चुअली पूरा काम इनसे कराया, भले लैंड इनका हो, पूरे काम इनसे कराया शुरू से अंत तक, और प्रॉफिट इनको मिला। लेफ्ट विंग आइडियोलॉजी क्या है? इक्वालिटी के ऊपर है। मतलब इनका कहना यह है जितना प्रॉफिट मिल रहा है या जितना फसल इससे मिल रहा है वो सभी में इक्वली बांटना चाहिए, सभी का जो ऑनरशिप है, क्लेम है, वो इक्वल होना चाहिए। तो ये है बेसिक लेफ्टिस्ट कंसेप्ट। ये लोग पूरा हायरार्की सिस्टम के अगेंस्ट है। जो सोसाइटी में जो हायरार्की है ना, चाहे वो गवर्नमेंट का हो, सोसाइटी में हो, basically higher class, middle class, lower class, ये सब हायरार्की के अगेंस्ट है लेफ्ट विंग। अब ये Left Wing Extremism क्या है? Left Wing Extremism मतलब इनके आइडियोलॉजी लेफ्टिस्ट है, पर ये लोग एक्सट्रीम काम करते हैं। देखिए लेफ्ट विंग आइडियोलॉजी में काफी सारे प्रोटेस्ट किया है, काफी सारे पेजेंट मूवमेंट्स, पेजेंट अपराइजिंग्स वगैरह लेफ्ट विंग की तरफ से हुआ है, पर ये Left Wing Extremism का जो प्रोटेस्ट की तरीका है वो थोड़ा वायलेंट है, एक्सट्रीम है, इसलिए ये लोगों को Left Wing Extremism बोलते हैं, ठीक है। लेफ्ट विंग ही है इनका, पर एक्सट्रीम काम करते हैं। They are organisations, these organisations are groups that try to bring change through violent revolution. अब देखिए आराम से, प्यार से, समाधान से कुछ करेंगे नहीं, जो भी करना है वो लोग वायलेंट फॉर्म से करेंगे। They are against democratic institutions and use violence to subvert the democratic processes at ground level. अब देखिए ये लोग गवर्नमेंट के अगेंस्ट है, डेमोक्रेटिक इंस्टीट्यूशंस के अगेंस्ट है, एंड ये लोग वायलेंस की इस्तेमाल करते हैं एंड डेमोक्रेटिक प्रोसेस को रोकते हैं। These groups prevent the developmental processes in the least developed regions of the country and try to misguide the people by keeping them ignorant of the current happenings. ये सबसे बड़ा नेगेटिव चीज़ है। ये लोग करता क्या है दोस्तों, अगर गवर्नमेंट कुछ अच्छा भी करना चाहे ना, उसके अगेंस्ट ये लोग खड़े रहते हैं, जितने भी डेवलपमेंटल प्रोसेस है उसको रोकते हैं, और ये मैक्सिमम वही एरियाज को कॉन्सेंट्रेट करते हैं जो least developed regions of country है, एंड वो लोग ट्राइबल्स को, ट्राइबल्स के ऊपर कॉन्सेंट्रेट करते हैं, जो अनएजुकेटेड है, अनएम्प्लॉयड है, इनको ईजिली ब्रेन वॉश कर सकते हैं इन वायलेंट प्रोटेस्ट को इस्तेमाल करने के लिए या इनको फॉलो करने के लिए। ये एक नेगेटिव थिंग है Left Wing Extremist का, ठीक है। ये लोग मिसगाइड करते हैं लोगों को, keeping them ignorant of current happenings. उन लोगों को वो लोग मिसगाइड करते हैं जिनको आजकल क्या हो रहा है वो भी पता नहीं, जो करंट हैपनिंग से बहुत दूर है, right. Naxalism and Left Wing Extremism are used interchangeably. अब देखिए Naxalism, Left Wing Extremism ये सब सेम ही है, ठीक है। अब ये Naxalism वर्ड कहां से आ गया आप लोग सोच रहे होंगे, ये वर्ड कहां से आ गया, इसका ओरिजिन क्या है, वो सब मैं आपको अगले स्लाइड में बताऊंगा। अब देखिए on the other hand term Maoist refers exclusively to cadres and leaders of the Communist Party of India Maoist. अब देखिए माओइस्ट भी आपने सुने होंगे। माओइस्ट मतलब बेसिकली दोस्तों जो कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ इंडिया का माओइस्ट ग्रुप है, मतलब सीपीआईएम, सीपीआईएम में एक सीपीआई मार्क्सिस्ट भी आता है, ठीक है, वो अलग है सीपीआई मार्क्सिस्ट, ये सीपीआई माओइस्ट है। जो माओइस्ट, माओ सेतुंग जो चाइनीज प्रीमियर थे, उन लोग माओ सेतुंग का कई सारे टैक्टिक्स था चाइना में, बहुत पहले की बात है, गरिला मूवमेंट वगैरह करते थे गवर्नमेंट के अगेंस्ट, तो उनको फॉलो करते, उनको आइडियोलॉजी को जो फॉलो करते हैं वो है कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ इंडिया का माओइस्ट ग्रुप। ये जो माओइस्ट कम्युनिस्ट पार्टी का जितने भी कैडर है, लीडर्स है, उनको माओइस्ट बोलते हैं, ठीक है। अब देखिए all Maoist are Naxalites but all Naxalite are not Maoist, ठीक है। जो जितने भी माओइस्ट है वो बेसिकली नक्सलाइट है, पर सारे नक्सलिस्ट आप ये नहीं बोल सकते माओइस्ट है। इनका जो काम है, नेचर ऑफ वर्क है, वो सब इक्वली है, पर Maoist particularly Communist Party of India Maoist group से बिलोंग करते हैं, राइट। अब दोस्तों ओरिजिन ऑफ Naxalism, मैंने आपको पिछले स्लाइड में ये बोला था Naxalism नाम कहां से आया, इसका ओरिजिन क्या है ये बताऊंगा। देखिए the term Naxalism derives its name from the village Naxalbari of West Bengal. West Bengal के एक विलेज का नाम है नक्सलबारी। उधर 1967 में एक रिबिलियन हुआ था। अब रिबिलियन क्यों हुआ था? देखिए एक लैंड डिस्प्यूट हुआ था लोकल लैंडलॉर्ड्स एंड पेसेंट्स के बीच में। इसी लैंड डिस्प्यूट में लोकल लैंडलॉर्ड्स ने मिलकर एक पेसेंट को अटैक किया। इसके बाद एक रिबिलियन ऑर्गेनाइज किया गया अंडर द लीडरशिप ऑफ तब के लीडर्स कनु संताल एंड जगन सान्याल। इनका ऑब्जेक्टिव क्या था? Rightful redistribution of the land to working peasants. अब देखिए लेफ्ट आइडियोलॉजी क्या है, मैंने आपको पिछले स्लाइड में बोला था, वो लोग इक्वालिटी के ऊपर, सोशलिज्म के ऊपर विश्वास करते हैं। तो इनका ऑब्जेक्टिव भी कुछ अलग ही नहीं था, rightful redistribution of the land to working peasants. जो पेसेंट्स, जो फार्मर्स एक्चुअली ग्राउंड में काम कर रहे हैं उनको आप रीडिस्ट्रीब्यूट करो लैंड, ये इनका ऑब्जेक्टिव था और ये 1967 में हुआ था, right. It started in West Bengal and movement slowly spread across the eastern India. अब देखिए वेस्ट बंगाल में ये अपराइजिंग स्टार्ट हुआ, धीरे धीरे rural, central and eastern India में फैल गया, सच एज छत्तीसगढ़, ओडिशा, आंध्र प्रदेश वगैरह में। The movement has rapidly found roots among displaced tribes and natives. अब देखिए दोस्तों उस टाइम पे बहुत ज़्यादा एक्सप्लॉइटेशन होता था, जैसे मैंने आपको पिछले स्लाइड में बोला था, लैंड ओनर्स, लैंड ओनर्स जो है, लैंड लॉर्ड्स जो है, वो पेसेंट्स को ज़्यादातर एक्सप्लॉइट करता था। जितना काम वो करते थे उतने वैल्यू उनका काम पे, काम के ऊपर देता नहीं था। तो ये एक मूवमेंट शुरू हो गया ना, ये एक ट्रिगर मिल गया सबको।
जितने भी डिस्प्लेस्ड ट्राइब्स थे, नेटिव्स थे, who were fighting against exploitation, तो उनके लिए एक ट्रिगर मिल गया at the hands of major Indian corporations and local officials who they believe to be corrupt. अब ये लोग ये मौका का फ़ायदा उठा के जितने भी मेजर इंडियन कॉर्पोरेशंस हैं, लोकल ऑफिशियल्स हैं, जो करप्ट थे, इनको एक्सप्लॉइट करते थे, उसके ऊपर एक प्रोटेस्ट करने लग गया। तो ये शुरुआत है Naxalism का, ठीक है। तो नक्सलबारी विलेज से शुरू हुआ, तो ये जो रिबिलियन जैसे शुरू हुआ ना, इसी तरह का प्रोटेस्ट जो लैंडलॉर्ड के अगेंस्ट करते हैं एक्सप्लॉइटेशन को रोकने के लिए, इसको Naxalism बोलने लग गया, और जो Naxalism करते थे उनको नक्सलिस्ट बोलने लग गया, ठीक है। पहले प्रोटेस्ट जो थे थोड़ा समाधान वाला प्रोटेस्ट था, इसके बाद धीरे धीरे इसका जो नेचर है वो चेंज हो गया, वो वायलेंट प्रोटेस्ट में बदल गया, क्योंकि उनको लगने लगा आराम से प्रोटेस्ट करने से कुछ होने वाला नहीं है, इसलिए धीरे धीरे उनका रूप बदल गया। इसके बाद धीरे धीरे वो वायलेंट बन गया, वो आज के रूप में Naxalism आ गया, ठीक है। ये है बेसिक नक्सल, Naxalism का ओरिजिन, राइट। अब दोस्तों basic causes of the Naxalite movement क्या क्या है देख लेते हैं। लोग कैसे नक्सल बनते हैं, इतने सारे नक्सलाइट मूवमेंट होता कैसा है। सबसे मेन रीजन है exploitation by the local elites of the areas that resulted in torture of the poor tribals. देखिए आपको ज्यादातर नक्सल ग्रुप्स में ट्राइबल पीपल मिलेंगे, दलित लोग मिलेंगे, आदिवासी मिलेंगे, जो सबसे ज़्यादा एक्सप्लॉइटेड है। इनसे काम करवाता है, जितना काम का पैसा है वो देता ही नहीं है, और इनके साथ टॉर्चर भी होता है, तो ये सबसे ये लोग परेशान रहते हैं, ठीक है। और क्या होता है, नक्सल ग्रुप्स के जो लीडर्स हैं उनको बोलते हैं कि आप लोग इसके अगेंस्ट प्रोटेस्ट करो, चाहे वो वायलेंट प्रोटेस्ट हो या पीस प्रोटेस्ट हो, कोई फर्क नहीं पड़ता। ये लोगों को भटकाता है, ब्रेन वॉश करता है कि आप लोगों के साथ जो एक्सप्लोइटेशन हो रहा है उसको रोकने के लिए आपको वायलेंट प्रोटेस्ट करना होगा। और ज़्यादातर ये लोग हैं, ये अनएजुकेटेड भी रहते हैं, ये लोग जल्दी जल्द इनको फॉलो करने लगता है, ठीक है। तो ऐसे नक्सलाइट्स बनते हैं। The reasons for their support are manifold. What is common amongst this group is degree of unemployment and qualification. अब देखिए दोस्तों, अनएम्प्लॉयड है, पैसे नहीं है, डेली, डेली इनकम नहीं है, डेली अपना काम चलाने के लिए इनके पास पैसे नहीं है, ऊपर से ये लोग एक्सप्लॉइट हो रहे हैं, इनको टॉर्चर किया जा रहा है, तो कैसे नक्सलाइट नहीं बनेंगे लोग, ठीक है। तो ये एक पॉजिटिव रीजन है। The reason forest policies made by the government which has restricted their livelihood. और एक रीजन ये है दोस्तों, देखो government time to time forest policies निकालते हैं। देखिए गवर्नमेंट फॉरेस्ट पॉलिसीज क्यों निकालते हैं, क्योंकि फॉरेस्ट कंजर्वेशन के लिए। हमें पता है डे बाय डे हमारे देश के फॉरेस्ट एरिया जो है डिक्रीज होता हुआ नजर आ रहा है, तो कंजर्वेशन के लिए कई सारे पॉलिसीज गवर्नमेंट लाता है। बायोडाइवर्सिटी को कंजर्व करने के लिए कई सारे एरियाज को टाइगर रिजर्व बनाता है, कई सारे एरियाज को प्रोटेक्टेड एरियाज बना देते हैं, तो इससे भी ट्राइबल्स को प्रॉब्लम होता है, तो इनका लाइवलीहुड चला जाता है, क्योंकि इन लोग फॉरेस्ट के आसपास रहते हैं। ट्राइबल्स जो है इनको फॉरेस्ट में से कुछ कलेक्ट करना होता है, माइनर फॉरेस्ट प्रोड्यूस वगैरह, हनी हो गया, छोटे मोटे लकड़ियाँ हो गया, तो ये सब हो नहीं पाता है, ठीक है। तो ये भी एक प्रॉब्लम है, इनका डेली इनकम चला जाता है, तो इन लोगों को ये लगता है कि गवर्नमेंट ने हमारे अगेंस्ट फिर से ऐसे परेशान करने वाली चीज़ कर रहा है।
The cultural humiliation they face, इनके कल्चर के अगेंस्ट अटैक होता है। Not being able to access good health care, इनको गुड हेल्थ केयर एक्सेस करने की सुविधा नहीं होता है, एजुकेशन नहीं मिल पाता है, पावर नहीं है। Atrocities they face on a daily basis, ये तो मैंने बता दिया, एक्सप्लॉइट होता है, टॉर्चर होता है इनका। एंड पॉलिटिकल मार्जिनलाइजेशन, ये तो बताने की कोई ज़रूरत नहीं है, पॉलिटिकल मार्जिनलाइजेशन तो होता ही होता है, हर इलेक्शन में कोई ना कोई इनको ये वोट दे दो, वो वोट दे दो, आप आपके लिए ये करेंगे वो करेंगे, और आखिर कुछ होता नहीं है, ये भी एक कारण है। And protest that they do can also be included included in this. तो बेसिकली यही सब कारण आप एक प्राइमरी रीजंस प्राइमरी रीजंस बोल सकते हो नक्सल मूवमेंट के लिए या लोग नक्सलाइट्स बनने के लिए। तो नक्सल ग्रुप्स में ज्यादातर कौन लोग आते हैं? दलित लोग, आदिवासी लोग एंड ट्राइबल लोग, ठीक है। अगला क्या है? The most Naxal affected states are Jharkhand, Chhattisgarh, Bihar, Andhra Pradesh and Madhya Pradesh. अब देखिए इस स्टेट्स में सबसे ज्यादा ट्राइबल पॉपुलेशन भी आपको दिखेगा। वैसे इंडिया में अगर 2011 की सेंसस देखा जाएगा तो मध्य प्रदेश में सबसे ज्यादा ट्राइबल्स है। मध्य प्रदेश के टोटल पॉपुलेशन का करीब 14% ट्राइबल है। तो आप रिलेट कर सकते हो कैसे इधर ज्यादा नक्सल अफेक्टेड एरियाज है। Each of the states are rich in natural resources. Such an abundance of natural resources has been one of the reasons for the promotion of the Naxal movement in the states. Reason why this movement has grown could be enumerated. अब देखिए दोस्तों, और एक रीजन ये है रिच इन नेचुरल रिसोर्सेज। जितने भी नक्सल अफेक्टेड स्टेट्स हैं ना, जैसे झारखंड, छत्तीसगढ़, बिहार, आंध्र प्रदेश एंड मध्य प्रदेश, इधर अबंडेंस ऑफ नेचुरल रिसोर्सेज भी है। अब देखिए नेचुरल रिसोर्सेज जैसा कॉपर है, ठीक है, आयरन है, ये सब है, तो इसलिए उधर ज़्यादातर कॉर्पोरेट्स भी आता है, बड़े-बड़े कंपनीज होता है, तो काम भी होता है, तो काम होने से एक्सप्लोइटेशन होता है। तो ये नेचुरल रिसोर्सेज का प्रेजेंस भी Naxalism का एक कारण बन जाता है, क्योंकि उधर एक्सप्लोइटेशन शुरू हो जाता है, उधर बड़े-बड़े कंपनीज आता है, right. The very slow implementation of the reforms related to the land is another major reason, ठीक है। तो देखो कई सारे रिफॉर्म्स लाते हैं वैसे गवर्नमेंट, ऐसा नहीं गवर्नमेंट चुप बैठा है, गवर्नमेंट ये ट्राइबल्स के लिए, दलित्स के लिए, आदिवासीज के लिए, शेड्यूल्ड ट्राइब्स के लिए कई सारे रिफॉर्म्स लेके आते हैं, पर इनका जो इंप्लीमेंटेशन है ना बहुत ही स्लो हो जाता है। इंप्लीमेंट होते होते कई लोग मर भी जाते हैं। तो ये स्लो इंप्लीमेंटेशन ऑफ रिफॉर्म्स एक कारण है। The landlords who have generally been termed to be corrupt have frequently moved to courts to get these reforms delayed. अब देखिए रिफॉर्म्स होने से प्रॉब्लम किसको होता है? जो लैंडलॉर्ड्स हैं, जो कॉर्पोरेट्स हैं, जो बड़े-बड़े कंपनीज हैं, उनके लिए प्रॉब्लम है, क्योंकि रिफॉर्म्स लाने से उनको लोग नहीं मिलेंगे काम करने के लिए। तो ये लोग गवर्नमेंट को इन्फ्लुएंस करते हैं और ये लोग कोर्ट में फाइल कर देते हैं केसेस वगैरह, तो ये रिफॉर्म्स जो है लेट हो जाते हैं, बहुत गलत चीज़ है। तो ये भी एक कारण है। They are also known to have connived with the local politicians to make the land reforms process slow and cumbersome. Reforms related to the land have thus failed to come into play. तो वही है, लोकल पॉलिटिशियंस के साथ भी जो बड़े-बड़े लोग हैं उनका इन्फ्लुएंस रहता है। वो लोग लैंड रिफॉर्म्स जो एक्चुअली ट्राइबल्स को प्रमोट करने के लिए जितने लैंड रिफॉर्म्स वगैरह या लैंड रिफॉर्म्स हो या कोई भी डेवलपमेंटल रिफॉर्म्स हो, रिफॉर्म्स हो जो गवर्नमेंट लाना चाहते हैं, वो इम्प्लीमेंट होने में देर लगा देते हैं।
इससे जो लैंडलॉर्ड्स है, जो कॉर्पोरेट्स है, इनका फ़ायदा है, पर ये जो लोग हैं ट्राइबल लोग, इनके लिए नुकसान है। तो कैसे नहीं बनेंगे लोग नक्सल्स, बताओ इनको प्रोटेस्ट करने के लिए क्या तरीका होगा? तो ये Another reason could be social structure of the areas where the Naxal activities are prevalent. Most of the problem arises in the areas where there are poor people and the residents who have absolutely no or minimal resources to meet their ends. Basically दोस्तों बोला जाएगा तो गरीबी सबसे बड़ा प्रॉब्लम है। अब देखिए ये जो ट्राइबल्स है, जो नक्सल्स बनते हैं, इनको ये पता है इन लोगों की फूड सिक्योरिटी इंश्योर करने के लिए गवर्नमेंट ने कई सारे पॉलिसीज लेके आया है, पर मैक्सिमम एरियाज तक ये जो पॉलिसीज की इम्प्लीमेंटेशन पार्ट है ना वो पहुंचते नहीं है। बेसिकली इनको खाना जो रिसोर्सेज गवर्नमेंट ने प्रोवाइड किया है वो भी पहुंचते नहीं है। इसका मेन कारण है दोस्तों मिडिल मैन। आपको पता है हमारे देश का सबसे बड़ा एक शाप है मिडिल मैन। जितने भी ब्रोकर या मिडिल मैन या एजेंट्स जो बीच में काम करते हैं वो पता नहीं फूड रिसोर्सेज को इधर उधर डाइवर्ट कर देते हैं, इन तक पहुंचते नहीं है जितना गवर्नमेंट प्रोवाइड करते हैं। ये अभी भी इंडिया में होता है, तो ये भी एक कारण है। They have often been neglected and do not even have the basic educational healthcare facilities by the government rules. Their livelihood have also been affected. वैसे इलेक्शन के टाइम पे या गवर्नमेंट की कई सारे पॉलिसीज भी है इनको बेसिक एजुकेशन फैसिलिटीज देने के लिए, हेल्थ केयर फैसिलिटीज देने के लिए, पर ग्राउंड लेवल में इसकी जो कंडीशन है वो बहुत बुरा है। मतलब इनके पास basic education health care facilities भी नहीं है, तो ये लोगों को ये लगता है गवर्नमेंट पूरी तरह इनको नेग्लेक्ट कर रहा है, इग्नोर कर रहा है। अगला क्या है, ट्राइबल पॉलिसीज नॉट इंप्लीमेंटेड। ये मैंने बता दिया वैसे। देखो, even during the post independence era government was not able to stop the process of tribal alienation and the displacement caused by large projects. देखिए ट्राइबल पॉलिसीज कई सारे होते हैं वो ठीक से इंप्लीमेंट नहीं होते हैं। ऊपर से जब बड़े-बड़े प्रोजेक्ट्स होता है गवर्नमेंट की तरफ से, इंफ्रास्ट्रक्चर हो या और भी कोई भी प्रोजेक्ट हो, उसमें ट्राइबल्स को डिस्प्लेस किया जाता है एक एरिया से दूसरे एरिया। अब ट्राइबल ऐसे, ट्राइबल पॉपुलेशन मतलब ऐसे है वो फॉरेस्ट से जुड़ा रहता है, उनका जो एरिया उनके लिए बहुत मायने रखता है, उस एरिया से इनको निकाल के दूसरे एरिया में भेज देते हैं। ये सब इनके लिए, ये लोग खुश नहीं है इससे, मतलब गवर्नमेंट से या जो डेमोक्रेटिक प्रोसेस है जिससे इन लोगों को काफ़ी ज़्यादा परेशानियां मिल रहा है, इसे वो खुश नहीं है। ठीक है, even the issues of food security were not fully sorted out. Consequently, Naxalism made inroads in Orissa and other states. देखिए फूड सिक्योरिटी मैंने आपको बता दिया, ये मिडिलमैन की खेल जो होता है। कॉन्सिक्वेंटली देखो ये सब वजह से Naxalism उड़ीसा, छत्तीसगढ़, ठीक है, तेलंगाना जैसे देशों में, जैसे स्टेट्स में फैल गया, राइट। और एक कारण है geographical terrain. Naxalism thrives in areas covered with forest. It helps them fight against the police and army by waging guerrilla warfare. तो ये एक एडवांस्ड रीजन है बेसिकली। Naxalism एक बार होने के बाद इसको और डेवलप होने में, स्प्रेड होने में ये जो ज्योग्राफिकल टेरेन हेल्प करते हैं, क्योंकि ये लोग मैक्सिमम फॉरेस्ट के अंदर रहते हैं जहां पुलिस आर्मी वगैरह पहुंच नहीं पाते हैं। ठीक है, तो ये सब कारण है दोस्तों बेसिक कॉजेस है नक्सलाइट मूवमेंट का। आप समझ सकते हो, एक तो मैं और एक बार आपको बता देता हूँ, गवर्नमेंट पॉलिसीज ठीक से इंप्लीमेंट नहीं होता है। जितने भी पॉलिसीज इंप्लीमेंट होते हैं वो बहुत स्लो स्लोली इंप्लीमेंट होता है। बड़े बड़े इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट्स जो आता है ट्राइबल्स को डिस्प्लेस करते हैं और फूड सिक्योरिटी ठीक से इंश्योर नहीं कर पाते हैं। तो इसी तरह ट्राइबल्स को ये लगने लगता है, या दलित या आदिवासी या ट्राइबल्स जो रहते हैं फॉरेस्ट एरियाज में, इनको ये लगने लगता है गवर्नमेंट पूरी तरह इनको इग्नोर कर रहा है। तो इनके लिए प्रोटेस्ट करने का एक तरीका बन जाता है नक्सल ग्रुप्स ज्वाइन करने से, जिससे इनको कुछ रिजल्ट मिलता है और कई सारे नक्सल लीडर्स इनको प्रवोक करता है, इनको एजुकेट करता है आपको क्या करना चाहिए। अब दोस्तों laws made to tackle Naxalism. अब Naxalism के बारे में इतना सब कुछ बता दिया, अब ये देखते हैं गवर्नमेंट की तरफ से Naxalism को टैकल करने के लिए क्या-क्या लॉज बनाया है, क्या-क्या एक्शंस रहा है। सबसे पहले national rehabilitation and resettlement policy 2007। अब देखिए ये पॉलिसी में government had made this policy for people whose land is acquired by the government for industrial growth. अब देखिए किसी का लैंड अगर गवर्नमेंट ने इंडस्ट्रियल ग्रोथ के लिए या इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट के लिए एक्वायर किया हो, उनको एक्सचेंज में दूसरा लैंड देंगे, एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटी, फैमिली के एक मेंबर को एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटी देंगे, and along with vocational training and housing facilities, vocational training भी प्रोवाइड करेंगे आगे सर्वाइव करने के लिए, एंड अलग सा घर भी बना के देंगे अगर उनका घर वाला एरिया भी गवर्नमेंट ने एक्वायर किया तो। इसको बोलते हैं national rehabilitation and resettlement policy. ठीक है, दूसरा क्या है, फॉरेस्ट राइट्स एक्ट 2006, ये भी इंपॉर्टेंट है। This act has acknowledged the rights of forest dwellers. अब ये forest dwellers and scheduled tribes, forest dwellers मतलब क्या होता है, जो फॉरेस्ट के आसपास रहता है, जो फॉरेस्ट से माइनर फॉरेस्ट प्रोड्यूस वगैरह कलेक्ट करके अपना डेली इनकम कर लेते हैं। ठीक है, इनकी डेली इनकम भी माइनर फॉरेस्ट प्रोड्यूस से, माइनर फॉरेस्ट प्रोड्यूस मतलब दोस्तों फॉरेस्ट के अंदर से जो माइनर माइनर चीज़ें मिलता है, जैसे हनी है, छोटे मोटे लकड़ियाँ हैं, ये सब माइनर फॉरेस्ट प्रोड्यूस है, ये लोग कलेक्ट कर सकते हैं। अब फॉरेस्ट राइट्स एक्ट 2006 में से जो फॉरेस्ट ड्वेलर्स का राइट्स है, जो माइनर फॉरेस्ट प्रोड्यूस वगैरह कलेक्ट करने का, उधर रहने का, ये सब राइट्स को गवर्नमेंट ने एक्नॉलेज कर दिया, उनके लिए कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। ठीक है, तो ये भी इनके लिए सही है। तीसरा क्या है, थोड़ा सा टफ एक्शन है, Naxal groups have been declared as terrorist organisation by the government of India under the UAPA act. UAPA act के बारे में आपने सुना ही होगा, बहुत ही टफ एक्ट है, unlawful activities prevention act of India. जितने भी नक्सल ग्रुप्स हैं यूएपीए एक्ट के अंदर उनको एज टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन डिक्लेयर किया, तो लोगों को नक्सल ग्रुप्स ज्वाइन करने से रोकने के लिए। ठीक है, अब देखिए दोस्तों गवर्नमेंट की तरफ से काफ़ी अच्छा अच्छा एक्शन रहा है, पर इसकी इंप्लीमेंटेशन पार्ट भी देखना पड़ेगा, कितनी अच्छा से इंप्लीमेंट हो रहा है, राइट, रिफॉर्म्स कितना अच्छा सा हो रहा है, ये सब। अब दोस्तों एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है, government strategy to curb left wing extremism. अब देखिए हम सबको पता है Left Wing Extremism से क्या-क्या नुकसान होता है लोगों को, गवर्नमेंट प्रॉपर्टीज को वगैरह। अब देखिए गवर्नमेंट की तरफ से एक डॉक्ट्रिन है, इसको एक वन स्टॉप सोल्यूशन है इसको रोकने के लिए, समाधान डॉक्ट्रिन।
जिसका फुल फॉर्म है S for smart leadership, aggressive strategy, motivation and training, actionable intelligence, D for dashboard based KPI, KPI मतलब की performance indicators and KRS key result areas, H for harnessing technology, action plan for each theatre and no access to financing. तो इतना सब चीज़ें करके Left Wing Extremism को 100% रोकने की कोशिश कर रहा है गवर्नमेंट। ये थोड़ा ध्यान दीजिएगा, समाधान डॉक्ट्रिन आपसे पूछ सकता है। अगर आपसे पूछे Left Wing Extremism को रोकने के लिए गवर्नमेंट की तरफ से क्या-क्या है, तो एक तो आप बोल सकते हो जितने भी वेलफेयर मेजर्स गवर्नमेंट ने अडॉप्ट किया है। दूसरा ये जो समाधान डॉक्ट्रिन है, ये एस से एन तक जिसका जितना फुल फॉर्म है अलग, ये आप लोग पढ़ लीजिएगा, ठीक है। अब दोस्तों finally what reforms are needed. वैसे गवर्नमेंट की तरफ से काफ़ी सारे रिफॉर्म्स रहा है Naxalism को रोकने के लिए, एराडिकेट करने के लिए, फिर भी 100% एलिमिनेट नहीं हो पा रहा है। इसके लिए गवर्नमेंट को they should dig deep into their root causes and address the issues. इनको Naxalism का रूट कॉजेस क्या है ये आइडेंटिफाई करना होगा, जैसे हमने डिस्कस किया, और इन इश्यूज को एड्रेस करना होगा। सबसे पहला है सोशियो इकोनॉमिक डेवलपमेंट। अब देखिए दोस्तों, जब हमारा नेशनल बजट बनता है ना, उसमें टॉप प्रायोरिटी ये जो पुअर रीजन्स को दे दो और इनको फंड्स एलोकेट करो, एंड थ्रू इनिशिएटिव्स इनका health system, safety provisions, social reforms, education developments वगैरह इंश्योर कर देना चाहिए। केवल फंड्स एलोकेट करने से नहीं, service delivery of the government must be improve. देखिए गवर्नमेंट को थ्रू देयर ऑफिशियल्स ये इंश्योर करना चाहिए कि जो पॉलिसीज या रिफॉर्म्स गवर्नमेंट करना चाह रहे हैं इनके लिए या फंड्स एलोकेट कर रहा है वो उन तक पहुंच रहा है या नहीं। कोई मिडिलमैन आके, कोई एजेंट्स आके बीच में काम को रोक रहा है, ये गवर्नमेंट को मॉनिटर करना है। The regulations of providing minimum wages and other basic needs must be implemented. देखिए मिनिमम वेजेस प्रोवाइड करने वाला सिस्टम है, बेसिक नीड्स जो भी है इनका वो सब इंप्लीमेंट कर देना चाहिए। If these issues are addressed then there will be no discontent on behalf of the Naxalites. ये जो बेसिक इश्यूज को अगर एड्रेस करेगा ना, आधा प्रॉब्लम सोल्व हो जाएगा। नक्सलाइट्स की तरफ से कोई डिस्कंटेंट नहीं रहेगा, फिर ये लोग ऐसे वायलेंट प्रोटेस्ट वगैरह नहीं करेंगे, वायलेंट अटैक्स वगैरह नहीं करेंगे। और क्या है मल्टीलैटरल डायलॉग, ये एक इंपॉर्टेंट चीज है। Government should initiate proper dialogue with this groups that have been marginalised, Naxalites and local leaders of the areas. Government को डिस्कशंस के लिए, डायलॉग्स के लिए इनको बुलाना चाहिए, टेबल के सामने बिठाओ, इनसे पूछो आपको क्या चाहिए, ठीक है, एंड उनका व्यूज ले लो उनकी डेवलपमेंट के लिए, वायलेंस से हटने के लिए क्या-क्या आप लोग चाहते हो, पूछ के उनके इश्यूज को एड्रेस करो, ये भी एक सोल्यूशन है। तीसरा है military. The main instrument that the government uses currently is the military force. अब देखिए दोस्तों, गवर्नमेंट नक्सल ग्रुप्स को इनके प्रॉब्लम्स को सॉर्ट आउट करने के लिए मिलिट्री का इस्तेमाल करते हैं। काफी सारे मिलिट्री पर्सन को डिप्लॉय करते हैं नक्सल एरियाज में।
ऐसा नहीं कि पूरा मिलिट्री को हटा दो उधर से, फिर भी ये रिड्यूस कर देना चाहिए। अगर आप इसी तरह अटैक करते रहोगे मिलिट्री के इस्तेमाल करके, तो ये जो नक्सल ग्रुप्स है ऑलरेडी उनके ऊपर भी एक रिवेंज टाइप का एटीट्यूड आ जाएगा, तो ये प्रॉब्लम कभी सॉल्व नहीं होगा। तो धीरे धीरे करके गवर्नमेंट को ये मिलिट्री यूसेज जो है ये रोकना होगा। फाइनल है गवर्नेंस। अब देखिए growth of such a group also discloses the flaws in structure of the government. अब देखिए दोस्तों, गवर्नमेंट इतने सारे रिफॉर्म्स ऑलरेडी कर रहा है, वेलफेयर मेजर्स अडॉप्ट कर रहा है, पॉलिसीज अडॉप्ट कर रहे हैं इनकी डेवलपमेंट के लिए, Naxalism को रोकने के लिए, फिर भी ये हंड्रेड परसेंट एलिमिनेट नहीं हुआ है। आज भी हमने न्यूज़ में पढ़ा है कि नक्सल ग्रुप्स ने अटैक किया, माओइस्ट ग्रुप्स को एनकाउंटर किया, तो इस तरह की न्यूज़ अभी भी आ रहा, आ रहा है। इसका मतलब ये है, ये, ये दिखाता है कि गवर्नमेंट की जो गवर्नेंस है ये सही नहीं है इनकी तरफ, गवर्नमेंट की जो स्ट्रक्चर है इसमें फ्लॉस है, है कि नहीं? मतलब गवर्नमेंट पॉलिसी सही तरह इंप्लीमेंट नहीं हो रहा है, इसलिए तो अभी भी अटैक्स हो रहा है, अभी भी नक्सल ग्रुप्स बन रहा है। The government has the overall responsibility to address the threat and hence the states need to come together with the union to combat the issues in a multidimensional way. तो सेंट्रल गवर्नमेंट को एंड स्टेट्स को एक साथ आके इस बड़ा से एक प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए बैठ के सोचना चाहिए, ऐसे मेजर्स अडॉप्ट कर देना चाहिए इस थ्रेट्स को एड्रेस करने के लिए, राइट। तो दोस्तों finally that's the end of it. Naxalism, Left Wing Extremism, ये सब के बारे में छोटा सा एक लेक्चर था दोस्तों। I hope आप लोगों को कुछ सीखने को मिला होगा। आप लोगों की वैल्यूएबल सजेशंस, कमेंट्स वगैरह आप मुझे बता दीजिएगा। अगर कुछ इंप्रूवमेंट चाहिए वो भी बता दीजिएगा, अगर कुछ टर्म समझ में नहीं आया वो भी बता दीजिएगा, मैं आपको फिर समझाने की कोशिश करूंगा। लेक्चर की पीडीएफ एज यूजुअल आपको टेलीग्राम चैनल में मिल जाएगा, जिसका लिंक नीचे प्रोवाइडेड है। Thank you for watching, bye bye, have a nice day.